तो गाईस मैं अपने फोन में आच चुका हूँ अगर आपके चैनल पर सब्सक्रावर इंक्रीज नहीं हो रहा है तो यहाँ पर मैं आपको प्रेक्टिकल करके दिखाऊंगा किस तरीके से जो आप अपने चैनल पर सब्सक्रावर को बढ़ा सकते हो गाईस सबसे पहले मैं पर यहाँ पर इंक्रीज हुए हैं लास्ट ट्वंटी एट डिज में अब यहाँ पर मैं इस पर जैसी किलिक करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरे ग्राफ जो है पहले दस से कम था मतलब जो मेरे सब्सक्रावर इंक्रीज हो रहे थे वो पर दो दस बार है वस को इतने इंक्रीज हो रहे था है आज की अपर किलिक करता हूं तो यहाँ पर तेजी हैं सोले हैं इककीस है यह फिस यहां पर और और आगे बड़ते हैं तो इस टाइप के सब्सक्राबर यहां पर increase होने लगे हैं फिलाव..! यह सब कैसे हो रहा है कि मैं यहांपर एक tric को यहांपर apply कर रहा हूं जिस वORIAसे जो यहांपर यह सबस्क्राबर मेरे इतनी तेजी से increase हो रहा है । यहांपर आपने यह तो देख गсти sia का सबस्क्राबर कैसे increase हो रहा है इसके बद आपको सबसे last में चले जाना है जिसे कि आपका यहाँ पर last में एक option मिलेगा new to you अप्सन का मतलब क्या है चली मैं आपको बजाता हूँ जैसी आप इस पर click करते हो तो यहाँ पर आपको वो video show करेंगी जो मतलब आपने इनकी video कभी देखी नहीं हो ऐसे यूटूबर की video यहाँ पर show करेंगी और उसी category से latest show करेंगी जो वीडियो आप देखते हो तो यह आपके में ही नहीं है यह आप देख सकते हो एक बार जैसी click कर दोगे इसके बद आप यह home page पर सबसे front में आप देख सकते है new to you का और इसका color जो है आप यहाँ पर देख रहे हो चेंज होता जा रहा है इसका मतलब है कि यहाँ पर YouTube इसे खोदी promote कर रहा है इसको highlight करके new to you के लिए देखिए color change हो रहा है इसका आप देख सकते हो यह highlighting होके दिखाई दे रहे है अलावा आप किसी और पर किलिक करते हो तो वह highlight नहीं होता है तो यह special feature है इसके बारे में आगे भी सब कई सारे update आने वाले YouTube के जिससे जो है इसमें नए YouTuber की वीडियो को promote किया जाएगा फिल गाइस हमको काम करना है कि इस feature के अंदर जो मैं अपनी वीडियो को लेके आना है तब ही जाके हमारे वीडियो पर views आएंगे तो यहाँ पर जरूरी नहीं है किसी के चैनल को subscribe कर लिया हो तभी यहाँ पर new to you है इसके लिए हमें अपनी वीडियो को फिर से जानापड़ेगा अपने इसमें बाइटी स्टूडियो में और यहाँ पर हमें वीडियो सेक्शन पर किलिक करना है और वीडियो सेक्शन पर जाने के बाद हम जैसे भी वीडियो को यहाँ पर एड़ करना चाहते है उस वीडियो को ओपिन कर लेना है यहाँ पर आपको पैंसिल आइकन पर किलिक करना है यह आप पैंसिल आइकन देखाई description में आपको दो तरीके से लिखना है चाहिए आप नीचे लिख दो चाहिए उपर कहीं पर लिख सकते हो पहला आपको लिखना है hashtag new without space के और small अक्षर में new to you ठीक है इसका आपको space देना है और फिर से आपको लिखना है बिना है hashtag लगाए new और to you hashtag लेना आणा है और space भी नहीं लगाना इसको आपको क्या करना है फिर से बापर पर आपर और यहां पर नीचे tag section पर आजाना है और tag में भी आपको यहां पर इस तरीके से लिखना है देखिए new टू यू एक तो new to you space दे के लिखना है और एक आपको बिना space के लिखना है new to you इतना करने के बाद गाईस आप इसको वीडियो को save कर देना और save करने के बाद जैसे आप अपने यूटूब पर तो यहां पर आपको करना कुछ नहीं है और यूटूब इस चीज को देख लेगा कि आपकी वीडियो न्यू ट्यूव में कहीं ना कहीं तो फिलाल गाईस वीडियो में बस इतना ही था अगर आप इस trick कर यूज करते हो तो आपके भी चैनल पर जो सब्सक्राबर बहुत जल्दी increase होने वाले हैं अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राब कर लीजीगा और आज की वीडियो में ने फिल्स का मिसली नहीं बनाए क्योंकि मेरे यहाँ पर अभी लाइट की प्रॉब्लम चल लगाईस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद